इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप एक WhatsApp में दो अकाउंट कैसे चलाएंगे एक WhatsApp एप में दो-दो WhatsApp अकाउंट कैसे बनाएंगे, कैसे create करेंगे तो इस वीडियो को आप सुरू से last तक देखते रहिए तो देखिए आपको करना क्या है, अपने WhatsApp को open कर लेना है और जब आप अपने WhatsApp को open कर लेंगे, इसके बाद आपको क्या करना है उपर right side में आप three dot देख रहे हैं, three dot में जाएंगे three dot में जाने के बाद आपको जाना है settings में और settings में जाने के बाद आपको यहां पे मिल जाता है arrow का निसान तो arrow पे आप जैसे जाएंगे तो arrow पे जाने के बाद अब आपको क्या करना है add account पे जाएंगे add account पे जैसे जाएंगे तो add account पे जाने के बाद अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे agree and continue पे चले जाना है जैसे आप agree and continue पे जाएंगे तो अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे अपना mobile number इंटर करना है जैसे आप अपना mobile number इंटर करेंगे तो यहाँ पे आपको next पे क्रीक करना है जैसे next पे क्रीक करेंगे तो यह भी मेरा ही number है OTP आ चुका है तो उस OTP को हम यहाँ पर इंटर कर लेते हैं और OTP को जैसे हम इंटर करते हैं इसके बाद यह अकाउंट हमारी बनकर रेडी हो जाती है तो अब हमारे इस एक WhatsApp में दो-दो अकाउंट बनकर त्यार हो चुकी है यहाँ पर देख सकते हैं भी हमारा हो चुका है तो यहाँ पर अकाउंट हमारा बनकर रेडी हो चुका है तो इस तरीके से आप दो-दो अकाउंट WhatsApp का अपने मुबाइल में चला सकते हैं तो यह WhatsApp का नया फीचर बहुत ही लाजबाब है बहुत ही मज़ेदार है तो इसको अब यूज कैसे करना है यह भी हम आपको बताएंगे थोड़ा सा प्रोसेसिंग ले रहा है अकाउंट बनने में तो उसको यूज कैसे करते हैं यह आपको यहाँ पर जैसा कि देख सकते हमारी दो-दो अकाउंट बनकर रेडी हो चुकी है तो अब यह किस तरीके का दिखता है यह हम आपको दिखा दें तो हम जैसे वाटसप पर किलिक करते हैं तो हम जाते हैं तो यहाँ पर स्वीच अकाउंट पर जाते हैं तो जैसे स्वीच अकाउंट पर जाते हैं तो यहाँ पर हम दूसरे वाले वाड़े विडियो को लाइक कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और इससे फाइदा यह हुआ कि अगर अच्छा लगे विडियो तो लाइक किजेगा दोस्तों को सेर कर दीजेगा तो गाइस फिर मिलते हैं नेक्ट वडियो में तब तक लिए गाइस बाबाए टेक क्या